They see it. They see it.
हेलो नमस्कार friends, welcome to the EasyEarn channel. EasyEarn channel आपको किस तरह से ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं इसके टिप्स एंड ट्रिक्स देता है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपने इंडिया बुल्स धनी का लोन लिया है तो आने वाली जो दो, दो किस्तें हैं जुलाई और अगस्त की, वो आपको स्टॉप कर सकते हैं, जिसको कहते हैं Moratorium, गवर्नमेंट Moratorium और डिफरमेंस। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले से आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू वाले घंटे को दबा दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहता हूँ। नेक्स्ट टाइम जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आपको पता है कि आरबीआई ने रूल निकाला है, जो गाइडलाइन निकाली है, उसके अनुसार पहले तो हमें एक मार्च से थर्टी फर्स्ट मई तक Moratorium डिफरमेंस मिला, जिसमें बहुत सारे लोगों ने इसका लाभ उठाया, जिसमें आपको आपकी किस्त स्टॉप करने का बेनिफिट मिला था। लेकिन फिर से इस Moratorium को गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने एक्सटेंड कर दिया है। तो ये अभी रहेगा एक जून से थर्टी फर्स्ट अगस्त तक ये Moratorium बढ़ा दिया गया है। और अगर आप ये लेना चाहते हो तो ज़रूर इस वीडियो को फॉलो करें और एंड तक देखें, आपको इसका फ़ायदा ज़रूर होगा। Moratorium लेने से पहले आपको बता दूं कि अगर Moratorium के बारे में आपको पूरी जानकारी नहीं है तो ये वीडियो में लास्ट तक देखिए, हम उसी के बारे में पूरे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन अगर आप डायरेक्टली Moratorium के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो मैं ये आई बटन में यहाँ पर लिंक छोड़ रहा हूँ, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक ओपन कर लीजिए। ये मेरा दूसरा वाला वीडियो है, लास्ट टाइम का जो मैंने बनाया था, उसी वीडियो को फॉलो करो तो आपका ये Moratorium का जो नीचे वाला जो एप्लीकेशन है आपको इसे फिलअप करना है। इसका अगर मैं एक्सप्लेनेशन करूँगा तो इसमें टाइमिंग बहुत जाएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप Moratorium लेना चाहते हो तो क्यों ले, और अगर नहीं लेना चाहते हो तो फिर भी आप इस जो भी मैं अभी क्वेश्चंस के आंसर दूंगा तो आप उसके अनुसार खुद को गाइड करके जज करके, उस सवालों को जज करके आप डिसाइड कर लीजिए कि आपको Moratorium लेना है या नहीं लेना है। तो फिर से बोल रहा हूँ कि आई बटन में लिंक दिया है, पूरा पूरा डिटेल वीडियो है, लास्ट टाइम बनाया हुआ, उसी को फॉलो करिए और आपका Moratorium ले लीजिए। लेने से पहले आप ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि इसी के इसमें आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में Moratorium है क्या, किस तरह से काम करेगा, आपका क्या बेनिफिट होगा, क्या लॉस होगा। तो पूरा का पूरा इस वीडियो में हम जानेंगे। तो यहाँ पर भी आप पढ़ सकते हो, लेकिन मैं इन्हीं सवालों को थोड़ा सा हिंदी में आपके लिए सिंपल बनाया हूँ। यहाँ पे देख सकते हो फैक्ट जो है फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस। तो सबसे पहला सवाल जो है वो अंग्रेज़ी वाला छोड़ के मैं आपको हिंदी में सिंपल सिंपल में समझाऊंगा। तो आप पूरी Moratorium की पूरी जानकारी ले लीजिए और आफ्टर that आप Moratorium लेना चाहते हो तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। उस पर सिंपली आपको क्लिक करना है, डायरेक्टली वो वीडियो ओपन हो जाएगा, कोई टेंशन का काम नहीं है। तो सबसे पहला सवाल हमारा रहेगा कि Moratorium क्या है और कैसे काम करता है।
तो Moratorium यानी कि आपका जो गवर्नमेंट ने रूल दिया है कि किस्त ना लेना है उसको Moratorium कहते हैं। और आपको अगर Moratorium लेते हो तो आपको कोई भी किस्त की पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको बता दें कि लास्ट Moratorium जो था एक मार्च 2020 से 31 मई 2020 में था। इसमें बहुत सारे लोगों ने बेनिफिट उठाया और करंट जो है वो एक जून से 2020 और से 31 अगस्त 2020 तक रहेगा। इसमें आपकी बैंक से कोई भी किस्त कटेगी नहीं अगर आप Moratorium लेते हो तो, ठीक है। तो अभी अब नेक्स्ट का नेक्स्ट सवाल जो है हमारा कि कितने किस्त के लिए Moratorium मिलेगा, ठीक है, कितने किस्त यानी कि हाउ मच EMI। तो आज से अगर अभी आप, आप अभी वीडियो देख रहे हो तो अगर आज अगर आप Moratorium लेते हो तो आज से आने वाली जो दो किस्त है थर्टी फर्स्ट अगस्त से पहले, किसी का दो तारीख को है, किसी का पाँच तारीख को है, तो वो जो दो किस्तें हैं वो आपको स्टॉप करने को मिलेगी। यानी कि अनपेड EMI जितने भी है आपको उन पर आपको ये Moratorium मिलेगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन रहेगा हमारा, अगर Moratorium लेते हैं तो मेरे लोन में क्या चेंजेस होगी, ठीक है। मतलब जो लोन है वो लोन अमाउंट में, इंटरेस्ट में, इंटरेस्ट में किस किस में क्या क्या चेंजेस होंगे। तो सबसे पहला चेंजेस रहेगा कि EMI डेबिट नहीं होगी अगर आप Moratorium के लिए पात्र होते हो तो। आप ये फॉर्म फिलअप कर देते हो, पीछे वाला जो मैंने फॉर्म आपको शो किया वो फॉर्म फिलअप कर देते हो और आपका Moratorium एक्सेप्ट हो जाता है तो आपको एक्सेप्ट हो जाता है तो आपको कोई किस्त देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो कंफर्मेशन कैसे करेंगे कि आपका Moratorium जो, जो फॉर्म फिलअप कर रहे हो वो कंपनी ने एक्सेप्ट किया है या नहीं, आगे के कुछ सवालों में आपको पता चलेगा। तो प्लस आपको इसमें क्या रहेगा, Moratorium अगर आप लेते हो तो इंटरेस्ट जो रहेगा वो आपका कंटिन्यू रहेगा। मतलब आपका जो बचा हुआ अमाउंट है, सपोज आपने दस हज़ार का लोन लिया है और आपने चार किस्त पहले पे कर चुके हैं और अभी छः किस्त बची है आपकी, तो छः किस्त पे आपको हर महीने पे इंटरेस्ट लगता जाएगा, वो इंटरेस्ट आपको ऐड हो जाएगा, ठीक है। मतलब इंटरेस्ट कंटिन्यू रहेगा, वो आपको माफ़ नहीं होगा। उसके साथ ही साथ आपकी लोन का कालावधि बढ़ा दिया जाएगा, यानी कि अभी आपका दो किस्त यहाँ पे अगर आप डिस्काउंट मिल रहा है, आपको स्टॉप करने को मिल रहा है, तो आपके यहाँ पे दो किस्त आगे एक्सटेंड हो जाएगी, यानी कि चौदह महीने का आपका ये लोन हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद में का सवाल है, Moratorium पीरियड में जो किस्तें होगी उस पर जो इंटरेस्ट है वो कब देना होगा। यस, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि जो भी इंटरेस्ट हमारा लग रहा है वो इंटरेस्ट हमें कब पे करना पड़ेगा। सपोज़ अभी के आने वाले जून में, जुलाई में मैंने जुलाई के लिए Moratorium ले लिया है, तो जुलाई में ही मुझे पाँच तारीख को या दो तारीख को मेरा इंटरेस्ट जाएगा, तो ऐसा नहीं है।
जब आपका ये Moratorium ख़त्म हो जाएगा अगस्त में और अगस्त नवंबर में शायद नवंबर में जो भी किस्त कटेगी शायद उसमें ये आपका इंटरेस्ट ऐड होके आपकी किस्त कटेगी, ठीक है। तो उसके बाद में का सवाल जो है कि किस्तें नहीं कटेगी तो Bounce या पेनल्टी चार्जेस लगेगा क्या? तो ये बहुत अच्छा सवाल है कि अगर आपका ईएमआई नहीं कट रहा है और आपको लगेगा कि यार मेरा तो बाउंसिंग लगेगा, सिबिल ख़राब होगा, तो ऐसा नहीं है। आपका सिबिल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अगर आपका जो Moratorium है वो एक्सेप्ट होता है कंपनी की ओर से तो ये Moratorium चलेगा, आपकी ईएमआई स्टॉप हो जाएगी, तो आपको यहाँ पे पेनल्टी नहीं लगेगी। लेकिन अगर आप विदाउट Moratorium लेते हुए अगर आप अपनी किस्तें नहीं भर रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको पेनल्टी भी लगेगी और आपका सिबिल भी ख़राब होगा, ठीक है। तो इसके बाद में का नेक्स्ट सवाल है कि अगर क्या मुझे नैच फॉर्म ऑटो डेबिट का कालावधि बढ़ाना होगा? जैसे कि आपको पता है कि आपका जो फॉर्म जब आप ऑनलाइन पे ई मैंडेट साइन करते हो तो वहाँ पे एक बारह महीने या फिर जितने भी टाइम के लिए आप लोन ले रहे हो वो उतने टाइम का वहाँ पे मैंडेट फॉर्म होता है। या फिर ऑफलाइन में अगर बंदा घर पे आके डॉक्यूमेंट्स लेके गया तो उसने उतनी टाइमिंग के लिए यानी कि बारह महीने हो चौबीस महीने के लिए उसने वो मैंडेट फॉर्म साइन अप करके लिया है। तो अगर आप Moratorium लेते हैं तो बढ़ाना पड़ेगा या नहीं? डेफिनेटली अगर आपका, जैसे कि आपको पता होगा कि शुरुआत में यानी कि 2019 के दिसंबर तक, दिसंबर या उससे पहले भी जब इंडिया बुल्स कोई भी मैंडेट फॉर्म साइन अप करता था तो वो लिमिटेड जितना लोन है उतने के लिए ही करता था। लेकिन आफ्टर that company ने क्या किया कि उसका टाइमिंग बढ़ा लिया। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपका एक साल का लोन है तो फिर भी थर्टी सिक्स मंथ का वो मैंडेट फॉर्म होता था, जिसमें क्या होता था अगर आपको टॉपअप की ऑफ़र आती है या फिर कुछ एडिशनल आप लोन वगैरह लेते हो तो उसमें आपको ऑटोमेटिकली वो मैंडेट एडजस्ट होता था, इसीलिए वो ज़्यादा का लेते थे। अगर वैसा कुछ आपका ज़्यादा किस्त का मैंडेट हुआ है तो आपको कोई नया नैच फॉर्म या ऑटो डेबिट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका लिमिटेड मैंडेट था तो आपको वहाँ पे वो बढ़ा के लेना पड़ेगा। तो सात नंबर वाला कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, how to apply for moratorium मतलब कैसे करना है, तो वही तो हम पीछे डिस्कस कर रहे हैं। आपको फिर से बता दूं कि कैसे Moratorium के लिए अप्लाई करना है। इसके लिए मैं आई बटन में लिंक छोड़ रहा हूँ और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप उस पर क्लिक करके वो मेरा पूरा वीडियो देखिए किस तरह से करना है। अगर आप श्योर है कि आपको लेना ही है तो वो वीडियो देखिए, वहाँ पे आपको पूरी की पूरी डिटेल जानकारी दी जाएगी। उसके बाद में आप आके वीडियो देख सकते हो कि लेने के बाद में क्या बेनिफिट है, या फिर आप अभी वीडियो देख लीजिए और फिर बाद में वो Moratorium ले लीजिए। तो नंबर आठ का सवाल है यहाँ पर कि मैंने Moratorium फॉर्म फिलअप कर लिया है, ठीक है, मुझे कंफर्मेशन कैसे मिलेगा? ये सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि इसका आगे हम डिस्कस करेंगे कि अगर कंफर्मेशन कैसा होगा। तो जैसे आप Moratorium का फॉर्म फिलअप करते हो तो लास्ट में आपको कंफर्मेशन का एक एसएमएस या फिर ईमेल आएगा रजिस्टर मेल आईडी पे, ठीक है। तो बहुत सारे बंदों को नहीं आया है या फिर आता नहीं है, तो अगर नहीं आता है तो आप कस्टमर केयर में कॉल करके कंफर्मेशन कर सकते हो। कस्टमर केयर का नंबर भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे सकता हूँ, या फिर सबसे बेस्ट उपाय है कि service underscore Dhani at the rate Indiabulls dot com इस मेल आईडी पे आपको मेल करना है कि hi this is X Y Z, मेरा नाम है, ये मेरा लोन एग्रीमेंट नंबर है, मैंने Moratorium के लिए अप्लाई किया था, ये कंफर्मेशन हुआ है या नहीं, please reply me, thank you Indiabulls Dhani team. तो आपको इमीडिएटली नेक्स्ट डे या फिर विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आपको रिप्लाई आ जाएगा कि आपका Moratorium सक्सेस हुआ है या नहीं, ठीक है। तो आप ये कर सकते हो। नंबर नाइन का सवाल है, क्या एक मार्च के बाद में लोन बाद में लिए लोन के लिए Moratorium मिलेगा? सपोज अभी एक कंपनी ने तीस मार्च को बंद किया है, <coughs> सॉरी तीस मार्च को लोन सर्विस अभी फ़िलहाल के लिए होल्ड पे रखी है, लेकिन एक मार्च के बाद में भी कंपनी ने लोन दिया है तीस मार्च तक और उसने धनी क्रेडिट लाइन भी कस्टमर को दी है, तो ये सब की किश्त मतलब इनको Moratorium मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो कंपनी का कहना है कि एक मार्च के बाद जिन्होंने भी लोन या कुछ भी सर्विस ली है धनी की, तो उनको Moratorium नहीं मिलेगा, उनको रेगुलरली किश्त भरनी पड़ेगी। लेकिन अगर आप किश्तें नहीं भरोगे, Moratorium के लिए अप्लाई करोगे तो ये एक्सेप्ट होगा नहीं, और अगर आप किश्तें नहीं भरोगे तो आपका सिबिल डाउन होगा। तो ज़रूर टाइम पे पेमेंट करें जिन्होंने एक मार्च के बाद में लोन लिया है। नंबर दस का सवाल है कि Moratorium की रिक्वेस्ट कब करें? अब कब करें यानी कि कब करना है, जैसे आपके अभी आने वाली किस्त है तो बहुत सा अभी वीडियो को काफ़ी लेट हो चुका है, लेकिन आने वाली दो किस्त के लिए हम कर सकते हैं, तो अभी भी आप कर सकते हो, यानी कि आने वाली जो किस्त है उससे पहले करना है, क्योंकि अगर आप किसी की दो तारीख को किस्त है, किसी की पाँच तारीख को और आप दो तारीख को कर रहे हो, सपोज आपकी किस्त दो तारीख को और आप अभी Moratorium के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो इसका कुछ बेनिफिट होगा नहीं, क्योंकि अप्रूवल के लिए एक चौबीस से अड़तालीस घंटे जाएंगे तो आपको लगेगा कि यार मैंने Moratorium की अप्लाई कर दिया और किस्त मुझे नहीं भरनी, तो आपको पहले ही करना है, एक दो दिन पहले अप्लाई करना है, तो आपकी किस्त यहाँ पे होल्ड पे चली जाए, ठीक है, स्टॉप हो जाए। तो आगे का सवाल है कि मेरे इंडिया बुल से एक से ज़्यादा लोन चल रहे तो रहे तो क्या सबके लिए Moratorium फॉर्म भरना होगा? मेरे पास एक से ज़्यादा लोन है। जी, किसी ने एक लोन लिया है, उनको टॉपअप मिला है एडिशनल लोन, तो उनके दो लोन हो चुके हैं। तो किस सब बहुत सारे लोग को लगता है कि मेरा एक ही लोन चल रहा है, तो ऐसे नहीं है। पहले लोन के लिए एक लोन एग्रीमेंट अलग से नंबर होता है, लोन एग्रीमेंट नंबर, और सेकंड के लिए एक अलग से लोन एग्रीमेंट नंबर होता है। तो दोनों के दो अलग लोन एग्रीमेंट नंबर होते हैं। आपको दोनों के लिए अलग अलग से फॉर्म फिलअप करना है और दोनों के लिए सबमिशन सबमिट करना है। तो दोनों का कंफर्मेशन अगर आ जाए तो दोनों के लिए आपको Moratorium मिल जाएगा। आगे का सवाल है, क्या Moratorium लेने से मेरा सिबिल ख़राब होगा? तो डेफिनेटली नॉट. अगर अप्रूवल मिल जाता है आपको उसके लिए तो आपका कोई सिबिल वगैरह ख़राब नहीं होगा, तो बिंदास आप ले लीजिए और कंफर्मेशन आने के बाद में ही आप किस्तें आपकी रुकेगी, तो आपका सिबिल ख़राब नहीं होगा। उसके बाद में का सवाल है कि क्या मैं Moratorium में EMI पे कर सकता हूँ? चलो भाई, किसी को लगता है कि यार मेरे पास पैसा आ चुका है, मैं अभी इस महीने में किस्त पे करना चाहता हूँ, तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका भी एक वीडियो दे दूंगा कि अगर EMI लेट हुई है, EMI पे करनी है, EMI Bounce हुई है तो किस तरह से पे करनी है, आप पे कर सकते हो धनी ऐप के थ्रू। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप इंटरेस्टेड हो Moratorium लेने के बाद में भी किस्त पेमेंट करना चाहते हो तो हाँ आप पे कर सकते हो। इसके बाद में का जो सवाल है, अगर मैं Moratorium नहीं लेना चाहता तो क्या मुझे कुछ करना होगा? तो नहीं लेना चाहते हो तो छोड़ दीजिए, कुछ नहीं करना है, एज इट इज़ आपकी रेगुलर किस्त कटते रहेगी, बैंक में पैसा मेंटेन करो, बाकी कुछ भी करना नहीं है। इसके बाद में का सवाल है, क्या क्रेडिट लाइन के लिए Moratorium मिलेगा? बहुत सारे लोगों को पता होगा इंडिया बुल्स धनी ने क्रेडिट लाइन दिया है। क्रेडिट लाइन एक क्रेडिट लिमिट मिलती है शॉपिंग के लिए जो कि आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद में उसको एज ए लोन में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है। तो इसके लिए भी आपको सॉरी इसके लिए भी आपको Moratorium लेना है, इसका भी मैंने उस वीडियो में मेंशन किया है। तो वीडियो अगर आप देख रहे हो तो बता दो कि आई बटन और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, Moratorium का कंप्लीट वीडियो मैंने पहले ही बना चुका हूँ, उसे देख लीजिए। इसके बाद में का सवाल रहेगा सोलह नंबर का, क्या छोटे लोन के लिए Moratorium मिलेगा? जैसे कि बहुत सारे दोस्तों को पता होगा कि तीन हज़ार के नीचे इंडिया बुल्स फाइनेंस लोन के लिए इंटरेस्ट नहीं लेता था, तीन हज़ार दो हज़ार, तो इसके लिए क्या मैं Moratorium ले सकता हूँ? तो डेफिनेटली आप ये लोन के लिए भी Moratorium ले सकते हो। तो इस पे क्या होगा कि आपको इंटरेस्ट नहीं लगता था, लेकिन अगर आप Moratorium लेते हो तो जो भी आपका रिमेनिंग अमाउंट बचा है, आउटस्टैंडिंग अमाउंट, उस पर आपको टू परसेंट का इंटरेस्ट रेट लगेगा। तो आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। इसके बाद में का सवाल जो है हमारा, मैंने थर्टी फर्स्ट मई तक Moratorium लिया था, क्या मुझे फिर से Moratorium फॉर्म भरना भरने का ज़रूरत है? तो आपको बता दूं कि जिसने भी थर्टी फर्स्ट मई मई तक Moratorium लिया था वो उतने लिमिटेड पीरियड के लिए था। अगर आप आगे एक्सटेंड करना चाहते हो तो नया वाला फॉर्म फिलअप कर दीजिए जिसमें आपकी Moratorium का पीरियड एक्सटेंड हो जाएगा। तो ज़रूर आपको फिर से फॉर्म फिलअप करना होगा। अठारह नंबर का सवाल है कि मैंने Moratorium के लिए मेल किया था तो क्या मुझे Moratorium मिलेगा? जी नहीं, बिल्कुल गलत। आपको यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। मेल के द्वारा आप बिल्कुल भी Moratorium नहीं ले सकते। तो फॉर्म भर दीजिए, यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करोगे तो आपको फॉर्म ओपन हो जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक करके फॉर्म भर सकते हो। लास्ट और बेस्ट वाला सवाल यही है कि मैंने Moratorium लिया है लेकिन अब मैं उसे हटाना चाहता हूँ, तो क्या ये पॉसिबल है? बिल्कुल हाँ, यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो ये आगे वाली साइट खुलेगी और यहाँ पे जो आगे वाली साइट है यहाँ पे आपको ये फॉर्म फिलअप कर देना है। रिटर्न वाला, मतलब जो स्टार्ट करने वाला फॉर्म होता है उसी तरह से बंद करने वाला भी फॉर्म है, तो इसको सबमिट कर दीजिए। और इसका भी आपको एक कंफर्मेशन आ जाएगा। तो इस तरह से भी आप आपका स्टॉप कर सकते हो। मतलब अगर आप ले रहे हो, स्टार्ट कर रहे हो Moratorium, तो स्टॉप करने का भी ऑप्शन उन्होंने दिया है। तो ये सारे सवालों के बाद में अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे Moratorium लेना चाहिए तो डेफिनेटली जाके Moratorium के लिए अप्लाई करिए। मैंने आई बटन में लिंक छोड़ी है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, तो आप अप्लाई कर सकते हो और इसका फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आपका कोई सवाल हो तो ज़रूर कमेंट कर दीजिए, मैं उसका जवाब देने का प्रयास करूंगा। और अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। टिल then अपनी केयर करो, हेल्दी रहो, बाय बाय।